Hello friends, Missus Rathod's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं इंस्टेंट और इजीली बनने वाली रेसिपी जिसका नाम है French fries. Step by step procedure जानने के लिए मेरे वीडियो को एंड तक देखिए और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए आज की रेसिपी हम शुरू करते हैं।
French fries बनाने के लिए हमने तीन बड़े साइज़ के आलू लिए हैं और उसे छीलकर पानी में रख दिया है, क्योंकि छिले हुए आलू बाहर रखने से काले पड़ जाते हैं। पहले हम आलू की राउंड एजेस को इस तरह से कट कर लेंगे, जिससे हमारी French fries अच्छे शेप में बने। राउंड एजेस को कट करने के बाद हम आलू को इस तरह से पतली स्लाइस में कट कर लेंगे। वैसे तो मार्केट में फ्रेंच फ्राइज कटर भी मिलते हैं, पर अभी वो मेरे पास नहीं है तो मैं इसे knife से ही कट कर रही हूँ। फिर आलू की एक स्लाइस लेकर हम इसे वर्टिकल बिल्कुल ऐसे ही फ्रेंच फ्राइज के शेप में कट कर लेंगे। फ्रेंच फ्राइज को ज़्यादा पतला या ज़्यादा मोटा कट ना करें, इसे मीडियम साइज़ में कट करें। जैसे जैसे हम फ्रेंच फ्राइज को कट करते जाएंगे वैसे वैसे हम इसे पानी में रखते जाएंगे। जब सारी फ्रेंच फ्राइज कट हो जाए तब हम इसे तीन से चार बार साफ पानी से धो लेंगे, क्योंकि आलू में स्टार्च ज़्यादा होता है तो उसे निकालने के लिए हम फ्रेंच फ्राइज को अच्छे से पानी से तीन से चार बार धो लेंगे। फ्रेंच फ्राइज को अच्छे से धोने के बाद अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। अभी हमें इसे पूरा फ्राई नहीं करना है, सिर्फ हाफ फ्राई होने तक इसे फ्राई करेंगे। आप इसे हाफ बॉईल भी कर सकते हो। बीच बीच में हम फ्रेंच फ्राइज को ऐसे हल्के से पलटते रहेंगे और हाफ फ्राई होने तक इसे फ्राई करेंगे। लगभग ये मीडियम फ्राई होने आई है। यहाँ फ्राइज़ को फ्राई होने में तीन से चार मिनट जितना समय लगा है। अब हम फ्रेंच फ्राइज़ को प्लेट में निकाल देते हैं। एक फ्रेंच फ्राइज़ लेके हम इसे चेक कर लेते हैं कि फ्रेंच फ्राइज़ अच्छे से सॉफ्ट हुई है कि नहीं। ये देखो, हल्का सा प्रेस करने से ये थोड़ी सी सॉफ्ट लग रही है, पर अभी ये क्रिस्पी नहीं है।
अब हम इसे जिपलॉक बैग में रख के एक घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। French fries को क्रिस्पी करने के लिए इसे फ्रीज़र में रखना बहुत ज़रूरी है। आफ्टर फ्रीजिंग हम French fries को फिर से फ्राई करेंगे। अभी French fries को हाई फ्लेम पे फ्राई करना है जिससे ये क्रिस्पी हो जाए। फ्राई करते समय इसे थोड़े-थोड़े समय पे ऐसे पलटते रहेंगे जब तक French fries क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अब हमारी French fries अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने आई है तो हम इसे प्लेट में निकाल देते हैं। ये देखो, आवाज़ से ही आप पता लगा सकते हो कि हमारी French fries एकदम क्रिस्पी बनी है। अब हम इस पे थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल कर लेते हैं। आप चाहो तो इस पे चाट मसाला भी डाल सकते हो। ये हमारे सुपर क्रिस्पी French fries बनकर रेडी है। आप इसे टोमेटो केचप के साथ सर्व कीजिए।